हाय गाइस welcome आपका हमारे यूट्यूब चैनल KBHPharma में। आज हम इस वीडियो के अंदर बी फार्मेसी का थर्ड सेमेस्टर का Syllabus डिस्कस करेंगे। थर्ड सेमेस्टर के अंदर आप कौन कौन सी सब्जेक्ट हैं और उन सब्जेक्ट के अंदर क्या क्या पढ़ना होता है हमको इस पूरे सेमेस्टर के अंदर, तो ये सारी चीज़ें हम आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप इसे कंप्लीट देखें। और गाइस यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर सब्जेक्ट है pharmaceutical organic chemistry second. First आपने सेकंड सेमेस्टर के अंदर पढ़ी थी और second organic chemistry third semester के अंदर है। Physical pharmaceutics first, pharmaceutical microbiology and fourth subject है फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग। इसके अंदर जो थर्ड सेमेस्टर है आपके अंदर, आपका इसके अंदर आपके सिर्फ चार सब्जेक्ट हैं। इसके अंदर इस सेमेस्टर में कोई भी नॉन यूनिवर्सिटी सब्जेक्ट नहीं है। तो सब्जेक्ट चार ही सब्जेक्ट है आपके जो थर्ड सेमेस्टर के अंदर हैं और चारों यूनिवर्सिटी सब्जेक्ट्स हैं। तो एक एक करके स्टार्ट करते हैं। यदि गाइज आपको इस सेमेस्टर के जो पीडीएफ चाहिए Syllabus की, तो आप जो हमारे चैनल पे मेन वीडियोस जिसके अंदर आठों सेमेस्टर का Syllabus है, तो उस वीडियो में जाके डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दी हुई है, वहाँ से जाके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं Syllabus की। तो स्टार्ट करते हैं first subject pharmaceutical organic chemistry से। तो इसके अंदर क्या पढ़ना होता है, subject deal with the general method of preparation, reactivity and reaction with some organic compound and usage of some compound. इसके अंदर जैसे कि आपने सेकंड सेमेस्टर में पढ़ा होगा कि general method of preparation G M Ps पढ़ी थी आपने केमिकल्स की, जैसे कि अल्कोहल, कार्बोक्सिलिक एसिड और कार्बोनिल कंपाउंड, एल्केन, तो ऐसे आपने पढ़ी थी सेकंड सेमेस्टर के अंदर। उनके जो रिएक्शंस हैं, नेम रिएक्शंस हैं और जो यूजेज, स्ट्रक्चर एंड यूजेज, तो वो सारी चीज़ें आपने सेकंड सेमेस्टर के अंदर पढ़ी थी। तो सेम वही की वही चीज़ें आपको इस थर्ड सेमेस्टर के अंदर पढ़नी है, लेकिन यहाँ पर टॉपिक चेंज हो जाते, हो जाते हैं। जैसे कि आपने वहाँ पे तो एल्कोहल की पढ़ी थी, उनकी पढ़ी थी कार्बोक्सिलिक कंपाउंड, कार्बोक्सिलिक एसिड, लेकिन इस सेमेस्टर में जाके आपको दूसरे उनके अलावा जो कंपाउंड है उनकी पढ़नी है, जैसे कि बेंजीन की, फिनॉल की, aromatic amine, fat, oil, car, cycloalkane, तो इन की पढ़नी है आपको। तो ये है pharmaceutical organic chemistry second.
अगली सब्जेक्ट है pharmaceutical sorry physical pharmaceutics first. तो फ़िज़िकल फार्मास्यूटिक्स फ़र्स्ट में क्या पढ़ना होता है हमें? The subject deal with the various physical and physiochemical properties of drugs. इस सब्जेक्ट के अंदर क्या पढ़ना है कि जो ड्रग्स होते हैं उनके फ़िज़िकल एंड फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज़ उनकी देखते हैं। जैसे कि कोई भी ड्रग है, आपने जो फ़र्स्ट सेमेस्टर था उसके अंदर फार्मास्यूटिक्स पढ़ी थी, तो उसके अंदर तो आपने जो डोजेज फॉर्म है उनको बनाना देखा था, उनको कैसे प्रिपेयर करते हैं और भी कुछ चीज़ें पढ़ी थी। लेकिन इसके अंदर आप सिर्फ उनकी प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ या फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज़। तो ये जो प्रॉपर्टीज़ आप देखेंगे, जैसे कि कोई ड्रग है एस्पिरिन, तो उसकी जो सॉल्युबिलिटी है तो इस, वो किसके अंदर सॉल्युबल है, किसके अंदर सॉल्युबल नहीं है, उसकी जो स्टेबिलिटी है, स्टेबिलिटी की टेस्टिंग करते हैं, जैसे कि किस पीएच पे कोई भी जो मेडिसिन है मेडिसिन है पर्टिकुलर मेडिसिन, तो वो किस पीएच पे स्टेबल है, किस पे नहीं है। तो ये चीज़ें आप फार्मास्यूटिक्स में पढ़ेंगे। और भी जो प्रॉपर्टीज़ है फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज़, तो वो सारी चीज़ें आप फिजिकल फार्मास्यूटिक्स में पढ़ते हैं। अगली थर्ड सब्जेक्ट है फार्मास्यूटिकल माइक्रोबायोलॉजी। तो इस सब्जेक्ट के अंदर क्या पढ़ना होता है? Study of micro organism which produce antibiotics, vaccines, vitamin and enzyme enzymes. ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो एंटीबायोटिक्स, वैक्सीन्स, विटामिन्स, एंजाइम और भी कुछ चीज़ें जो प्रोड्यूस करते हैं, तो ऐसे micro organism, bacteria, virus, fungi, तो ऐसी चीज़ों को पढ़ना है, उनके जो सारी चीज़ें उनके बारे में, माइक्रो ऑर्गेनिज्म उनके बारे में पढ़ना है। तो क्योंकि इसके अंदर ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जिनकी हेल्प से बॉडी के अंदर जो डिजीज़ हैं उनको ठीक किया जा सकता है। जैसे कि एंटीबायोटिक्स हैं, एंटीबायोटिक्स तो ये किसी न किसी डिजीज़ को ठीक करेगी। वैक्सीन्स हैं तो वैक्सीन भी किसी डिजीज़ को ठीक करेंगे। विटामिन की कमी से कोई यदि डिजीज़ हो रही है तो उसको भी ठीक करेंगे। तो इसी तरह से बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो बहुत केमिकल्स प्रोड्यूस करते हैं, अलग अलग चीज़ें। तो जो अलग अलग चीज़ें हैं जो बहुत सारी डिजीज़ में, डिजीज़ों में उनकी जो ज़रूरत होती है तो उससे उसको ठीक किया जा सकता है। इसलिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ते हैं, उनकी जो स्टडी है वो करते हैं।
तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म में क्या पढ़ना है आपको? कल्टीवेशन ऑफ फंजाई, वायरस और भी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनका कल्टीवेशन। कल्टीवेशन मतलब कि उनको कैसे उनका रिप्रोडक्शन करवाते हैं, उनका मतलब जो नंबर है वो कैसे बढ़ा सकते हैं जिससे कि एक सफिशिएंट अमाउंट में उनसे जो प्रोडक्ट है उनका प्रोडक्ट केमिकल्स वो हम प्राप्त कर सकें। उनकी स्टेरिलिटी टेस्टिंग पढ़ते हैं और स्टैंडर्डाइजेशन, जो भी स्टैंडर्डाइजेशन है एंटीबायोटिक्स का, वैक्सीन्स का, तो उनका स्टैंडर्डाइजेशन पढ़ते हैं। एंड जो आपकी लास्ट सब्जेक्ट है, fourth subject pharmaceutical engineering, pharmaceutic, तो इफ इसका सब्जेक्ट के अंदर क्या है, a fundamental knowledge on art and science of various unit operation used in pharmaceutical engineering, sorry pharmaceutical industry. तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री या रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर्स होते हैं। तो इंडस्ट्रीज़ के अंदर जैसे कि इंडस्ट्री में कोई भी एक मेडिसिन बनती है, तो मेडिसिन बनने में जो स्टार्टिंग स्टेप होता है, फर्स्ट स्टेप से लेकर उसकी जो पैकेजिंग है वो सारी स्टेप को एक यूनिट ऑपरेशन होता है उसके थ्रू जो बनती हैं, यूनिट ऑपरेशन के थ्रू, तो जो एक मेडिसिन बनती है उसकी सारी स्टेप के अंदर नॉलेज उसकी आपको इस सब्जेक्ट के अंदर देंगे। कौन कौन से जो उसके अंदर इंडस्ट्री में आपके जो क्या बोलते हैं कि वो मशीनरीज होती हैं तो उनका यूज़ कैसे करना है, तो ये सारी चीज़ें इस सब्जेक्ट के अंदर डिस्कस करते हैं। तो जैसे कि साइज़ रिडक्शन है, कोई भी केम रॉ मटेरियल है उसका साइज़ रिडक्शन है, तो वो चीज़ें आप इसके अंदर पढ़ेंगे। साइज़ सेपरेशन है तो उसके अंदर पढ़ेंगे कैसे अलग करना है, heat transfer, evaporation, drying, filtration, तो इस तरह से जो साइज़ रिडक्शन से लेके पैकेजिंग तक सारी चीज़ें फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग में आप पढ़ेंगे। तो ये है चारों सब्जेक्ट। तो गाइज़ यदि वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ लाइक करें वीडियो को। तो thank you for watching guys.